जाएं। ये एक बंगाली भाई मिल गया है जी, ये क्या नाम है?
हाय, मोहिउद्दीन मोहम्मद।
मोहिउद्दीन मोहम्मद। मुझको बोल रहा है वो बंधु किधर, मैंने बोला पाकिस्तानी बंधु नहीं, बंधु तू है बाबा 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 है बाबा, इतना सांस चढ़ गया भी हैं जी। वो देख लें ऊपर पहुंच चुके हैं और ये जा रहा है एक Ghar-E-Hira में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Ghar-E-Hira से लाइव हूँ, आपको मुकम्मल टूर दिखा देता हूँ मैं इंशाल्लाह। बस आप भाइयों के साथ एक रिक्वेस्ट है इस वीडियो में, ये वीडियो किसी न किसी दोस्त के साथ यार ज़रूर शेयर कीजिएगा, किसी अपनी फेसबुक पर शेयर कर दें या किसी दोस्त के साथ व्हाट्सएप पर शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। Ghar-E-Hira में एंट्री है जी, किधर से आपको पता? इधर से। ये देखें रास्ता कितना खुला है, ये रास्ता खुला नहीं भाई, ये ऐसे पत्थर पड़ा हुआ है पत्थरों के ऊपर। इधर से एंट्री है, इधर से, जिधर से ये आदमी निकल रहा है। देखें मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ये सुरंग से आपने इंटर होना है भाई, ये वाली आई समझ, वो आगे जाना है आपने। मुकम्मल व्लॉग इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करता हूँ मैं।
से चलेंगे।
इस तरफ हम जाएँ ना तो रास्ते में अभी मैं आपको दिखाऊंगा। अभी ये सामने है Jable Noor.
हाँ, ये जबल नूर है, Ghar-E-Hira भी इसे बोलते हैं, Jable Noor भी इसे बोलते हैं, और कुरान पाक की पहली वही भी यहीं नाज़िल हुई।
हाँ हाँ जी, अच्छा आपको ये टैक्सी के थ्रू हम जा रहे हैं, मैं इंशाल्लाह दिखाऊंगा टैक्सी जो मैंने बोला था आपको कि आपने इत्तेफाक कैसे करना है। अगर तो आपने इत्तेफाक कर लिया उससे कि भाई मैंने Jable Noor जाना है, वो आपको लेकर आएगा बस, ठीक है। मैं जगह आपको दिखाता हूँ अभी, वो वहाँ पर आपको उतारेगा, आप जाने और आपका काम जाने। या वहीं से टैक्सी वाले अक्सर ऐसे भी होते हैं, वहीं से ज़ियारत करवा देते हैं, ये Jable Noor है जी, इसके ऊपर Ghar-E-Hira था, आप ज़ियारत कर लें और वापस ले जाते हैं। यहीं पर उतार देते हैं कि आगे जाते हैं?
आगे अगर दूर से हैं 20 रियाल में यहाँ उतार देते हैं।
इधर उतार देते हैं जी।
हाँ, अगर वो कहें ऊपर जाना है फिर हम उसको 10 रियाल एक्स्ट्रा कहते हैं कि भाई 10 रियाल ज़्यादा लगेंगे, गाड़ी का जोर ऊपर लगेगा।
हाँ हाँ, अभी आप अगर टैक्सी वाले के साथ आप इत्तेफाक करके आते हैं तो वो आपको ये देखना ही, ये चढ़ाई शुरू हो चुकी है यहाँ से ऊपर आई Jable Noor, ठीक है, Ghar-E-Hira ऊपर है। तो आप टैक्सी वाले से इत्तेफाक ये करके आए कि भाई हमें आगे तक लेकर जाना है ऊपर तक, ठीक है,
यहाँ से ही आदमी की जो सी ना पूरी हो जाती है,
बस हो जाती है, यहीं से उसकी बस हो जाती है। ये देख लें आप, अल्लाह अकबर,
इधर से उसकी बस हो जाती है, एंड हो जाती
ये चढ़ाई बहुत है। आप टैक्सी वाले से इत्तेफाक करके आएंगे तो वो गाड़ी वाला आपको ऊपर तक छोड़ कर आएगा। नीचे अगर आप उतर गए तो ये चढ़ते चढ़ते ही आपकी बस हो जाती है।
है। हाँ, बस हो जाती
ऊपर फिर चढ़ाई जो Ghar-E-Hira की चढ़ाई है वो इसके अलग आपको पड़ेगी। तो बात करके आ जाए, 5-10 रियाल ज़्यादा लेगा वो, उसकी मुश्किल नहीं है, आपको आसानी पैदा हो जाएगी।
है। गाड़ी का भी जोर लगता है ना फिर यार।
हाँ ज़ाहिर सी बात है जी, चढ़ाई करें चढ़ेगी गाड़ी तो वो पैसे तो ज़ाहिर सी बात है वो ज़ायद लेते ही हैं। फिर
हाँ,
अच्छा, मैंने वीडियो देखी है कुछ, ये अच्छी खासी चढ़ाई है, शायद आपको वीडियो में इतनी फील ना हो रही हो, लेकिन गाड़ी देखने आगे से बिल्कुल ऐसे हो गई है। तो ये अच्छी खासी चढ़ाई बनती है इधर तक।
ऊपर नहीं जाएगा गाड़ी, ये ऑटोमेटिक है।
सॉरी, नहीं, ये गाड़ी वाला मुझे लेकर आया, तो ये गाड़ी हमें कैसे कट कर रहा है, वो नीचे उतारते हैं जी वो बंदे आपको टैक्सी वाले। इधर तक गाड़ी आती है, इधर तक, ठीक है, आगे पैदल जाते हैं। तो अभी हम चल पड़े हैं जी आगे के लिए। हाँ, ऊपर जाएगा, आओ फिर आयो बंदे, आइयो ना, हम पाकिस्तानी है यार, बंदू नहीं है।
ओ बताइए ना, बंगाली में
तुम बंदू है? ओ मारा ताड़ी नू। ये कुछ साथी मिल गया जी ऊपर जाने के लिए साथ में, इंशाल्लाह साथ में चलते जाएंगे। चढ़ाई बहुत है, ये कंफर्म बात है।
आप पाकिस्तान किधर है बंधु?
मैं वो अभी तो शुरुआत हो चुकी है, बाकी आगे सीढ़ियाँ हैं जी, यहाँ पर सीढ़ियाँ नहीं हैं इस रोड में, तो इसलिए थोड़ी मुश्किल है। नीचे देखना जी, बहरहाल ऊपर जाते जाएंगे, आपको दिखाता जाऊंगा। यहाँ पर पानी देती हैं जी लड़कियाँ कुछ। नहीं नहीं, तुम्हारा नहीं बनाऊंगा, पाकिस्तानी है ना? हाँ पाकिस्तानी है, छोटी हैं जी। वो पानी की बोतल दी है, बोलती है 1 रियाल दो। अभी 1 रियाल तो दे दूंगा, मैंने बोला 2 बोतल मैं नहीं लूँगा, मुझसे नहीं उठाई जाएंगी, इतना सफ़र है आगे। यहाँ पर आप आएंगे ना तो आपको बलोची पाकिस्तानी है जी, कुछ लड़की हैं, छोटी बच्ची हैं और कुछ लड़के मिल जाएंगे, आपको पानी देंगे और ठंडा पानी देंगे, ऐसी बात नहीं है, लेकिन छोड़ेंगे नहीं आपको, आप पैसे लेंगे। अभी 5-7 रियाल मेरा लगा दिया है। बहरहाल जो भी है यार छोड़ो, आप को मैं अभी दिखाता हूँ ऊपर का व्यू, कहाँ पहुँच चुका हूँ है, अभी तो शुरू हुआ हूँ बस। ये देख लें जी, बनी हुई है ऊपर जाने वाली इस तरफ। अल्लाह अकबर, वो ऊपर जाना है भाई अभी, वो फुल ऊपर। तो शुरुआत ही है जी अभी, तो यही बोल सकते हैं। चलते जाएंगे, देखते जाएंगे, आपको दिखाता जाऊंगा Makkah का बेहतरीन किस्म का व्यू। देख लें, इधर पहाड़ है, ये सब पहाड़ों के अंदर Makkah इस तरह इधर से दिखाई दे रहा है। बाकी आगे जाएंगे, आगे से और अच्छे से दिखाई देगा। रास्ते में एक तो सांस लेता जाऊंगा, दूसरा आप भाइयों को इसकी ज़ियारत भी करवाता जाऊंगा। अभी एहराम मैंने डाल लिया ऐसे गले में, और नीचे वाला एहराम मैंने, हम पंजाबी हैं जी, ज़ाहिर बात है ज़मींदार लोग हैं पाकिस्तान से, तो नीचे वाला एहराम मैंने धोती की तरह फिर थोड़ा ऊपर उठा लिया है। अभी ज़ोर लगेगा, मैंने बोला चलो एहराम तो ना अड़े। एक ये चीज़ है जी मेरे पास, इसमें मोबाइल, पावर बैंक एंड मेरा पर्स और पानी की दो बोतल आई, एक मेरे हाथ में एक इसके अंदर है। अभी माशाल्लाह मौसम, धूप ख़त्म हो चुकी है, ठंडी हवा चल रही है। दिसंबर है जी, साथ में चलते जाते हैं। दिसंबर है इसलिए थोड़ा अभी सुकून है, वरना मैं ये बोल रहा हूँ जून जुलाई अगस्त वगैरह में जो भाई आते हैं वो तो गर्मी से मर जाते होंगे फिर। है बा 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 है बा बा, इतना सांस चढ़ गया है बा बा बा। बहरहाल जा रहे हैं जी, सफ़र जारी रहेगा।
ओ बंधु बैठो
कुछ मोटे अफराद हैं वो भी आ रहे हैं, और उनके अलावा फैमिलीज़ देखी हैं मैंने पाकिस्तानीज़।
बैठो।
एक बूढ़ी अम्मा थी जी, वो भी माशाल्लाह ऊपर गई है, ऊपर से नीचे आई है। अभी Makkah टावर भी दिखना शुरू हो गया है। बाकी हाले अभी सफ़र बहुत है, जाएंगे तो फिर देखेंगे। उधर से आ रहे हैं। तो मैं आपको व्यू दिखा दूँ जी नीचे का, यहाँ से इधर से दिखाता हूँ। देखो आप भाई, वो नीचे से सीढ़ियाँ ऐसे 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 ये अभी ऊपर जा रही हैं। अभी ऊपर जाएंगे काफ़ी, फिर आपको ऊपर से भी विज़िट करवाऊंगा, लेकिन यहाँ पर बैठ के 2 मिनट के लिए जी। रास्ते में बैठ गए, पानी एक एक घूंट पीते जाएं, ज़्यादा मत पिएं वरना आपको उतना वज़न लेकर चढ़ना पड़ेगा। एक एक घूंट पिए यही काफ़ी है। जहाँ रुके सांस फूले बैठे, 1-2 मिनट सांस लें, एक एक घूंट पानी के पीते जाएं। ये एक बंगाली भाई मिल गया है जी, ये क्या नाम है?
हाय मोहिउद्दीन मोहम्मद।
मोहिउद्दीन मोहम्मद। मुझको बोल रहा है वो बंधु किधर, मैंने बोला पाकिस्तानी बंधु नहीं, बंधु तू है, और मुझको बोल रहा तू भी बंधु है।
पाकिस्तानी बहुत अच्छे आदमी।
<laughs> अच्छा, अभी एक लड़का मिला के मेरे को, वो बंगाली था, वो नीचे उतर रहा है, उसकी टांगें ऐसे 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 काम कर रही हैं। मैंने बोला ऊपर कितना है, बोलता ये देख लो। अभी चढ़ाई जा रही है। इधर से मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ये देखें ऊपर, ये साथ में सेफ्टी लगाई है उन लोगों ने, क्योंकि इधर से ख़तरा है भाई थोड़ा। बहरहाल एहतियात करें और बिल्कुल सांस लेकर ऊपर जाते रहें, जल्दी मत करें। बस जैसे जैसे सीढ़ी बनी है वैसे वैसे जाएं। इधर से ठंडी हवा लगना शुरू हो चुकी है। Makkah का आप व्यू भी देख सकते हैं माशाल्लाह पूरा। बहरहाल ऊपर जा रहे हैं जी, दिखाता जाऊंगा आपको। अभी तो कंडीशन ऐसी है कि सीढ़ियों के ऊपर ही गिर जाएंगे जी। तो ये ऊपर आकर बिल्कुल अभी ज़्यादा नहीं है, देख लें आप। तो इधर रुकें थोड़ा, ये कबूतर देख लें माशाल्लाह, इधर इस तरफ व्यू देख लें नीचे। ये आपको कबूतरों के लिए यहाँ पर दाने वगैरह भी मिल जाएंगे, आप इनको डाल भी सकते हैं। ये हम करीब पहुँच चुके हैं ऊपर, तो यहाँ पर ऊपर आपको एक कंटीन भी मिलेगी, देख लें आप। तो बात ये है यहीं से आपको कुछ खाने वाला की चीज़ें, मैंने एक वो बंगाली भाई साथ में मिल गया, सिर्फ 2 केले लिए हैं। मैंने बोला एक एक खाएंगे बहुत है, ज़्यादा खाएंगे तो वो क्या फ़ायदा है, हमने ऊपर चढ़ना है नीचे उतरना है, तो उतना खाओ जितना की ज़रूरत है, बाकी नीचे जाकर तो फिर दबा कर खाएंगे जी। तो देख लें यहाँ पर आप नवाफल पढ़ सकते हैं, नमाज भी करवा सकते हैं। सामने बिल्कुल हरम शरीफ है, देख लें Makkah टावर। अभी दिसंबर है, धूप भी कम कम है, तो ऐसे जैसे धुंध धुंध होती है, लेकिन वो गर्मी वाली सिचुएशन पहले वाली नहीं है यहाँ पर। तो बहरहाल Ghar-E-Hira नीचे है जी, जिस तरफ है उस तरफ चलते हैं, फिर आपको वहाँ से ज़ियारत करवाता हूँ। पहाड़ की चोटी से मैं आपको दिखा रहा हूँ, फुल ऊंचाई है यहाँ पर पहाड़ की, काफ़ी तेज़ हवा चल रही है, आपको हवा का शोर भी सुनाई दे रहा होगा। Ghar-E-Hira इधर से नीचे जाएंगे, उस तरफ से होते हुए वो है जी उस तरफ, ठीक है। तो वहाँ पर जाएंगे, आपको वहाँ से ज़ियारत करवाऊँगा। वहाँ पर अवाम नवाफल भी पढ़ती है, आप भी पढ़ सकते हैं। अभी थोड़ा रश चल रहा है, हालांकि लॉकडाउन में इतना रश नहीं था। बहरहाल नज़दीक जाते हैं, फिर वहाँ से आपको विज़िट करवाता हूँ। एक बहुत ही ख़तरनाक किस्म का ये यहाँ पर सीढ़ी है जी नीचे जाने वाली गार की तरफ, आप देख लें, नीचे देख लें भाई, आपको Makkah का व्यू कितना दिखाई दे रहा है। ये सीढ़ियाँ बहुत ख़तरनाक हैं, आप यकीन करें मैं बिल्कुल आराम आराम से हाथ डालकर उतर रहा हूँ, वरना इधर से आदमी गिर भी सकता है। इधर से जाना पड़ता है जी आगे, ये बिल्कुल अंदर से होते हुए आप इधर देख लें, ये इस तरफ से मैं आया हूँ अंदर, ठीक है। अभी ये भाई उधर से आ रहा तो मैंने उसको बोला ये थोड़ा सब्र करो, मुझको आगे जाने दो। हाँ इधर से निकलूँगा मैं, देखते हैं। अभी तो चप्पल नीचे उतर गई है, ये उठा लेते, फिर आगे देखते हैं यहाँ से बाहर जाया जाता है या नहीं। तो बहरहाल ट्राई मारेंगे जी, अगर निकल गया तो अल्लाह अकबर।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आजा भाई आजा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
ये पकड़ो, मोबाइल का वीडियो चल रहा है मेरे पास रहने दो। इधर से तो नहीं निकला जाएगा,
इधर से एक साइड पर आ जाओ, ऐसा
एक साइड पर भी है इधर ऊपर।
ऐसा ऐसा हो गया।
अभी मैं निकल कर, ये पकड़ो तुम, ये कैमरा मेरी तरफ करो बस।
गिर ना जाना तू,
नहीं
शुक्रिया।
ओके।
अभी इधर से निकला, आप इस तरफ से भी आ सकते हैं। ये भाई देखने अभी जा रहे हैं, जाओ जाओ,
ছবি তুলবেন না কেন?
हाँ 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 हाँ,
ये इधर से अंदर जाना पड़ेगा, देख लें आप बिल्कुल आराम आराम से।
जाएगा इधर।
ऊपर से कोई जगह नहीं है आने के लिए, यही एक यहाँ पर तरीका है जी आने के लिए। आप देख लें, इधर से आप आ सकते हैं। अगर कोई बंदा मोटा है, सेहतमंद है, तो वो भाई अंदर नहीं आ सकता है, ना ही वो अंदर घुसे, वरना वो इधर अंदर ही रह जाएगा, फंस जाएगा। बहरहाल आगे जी Ghar-E-Hira माशाल्लाह हम पहुंच चुके हैं। चप्पल फिर उतर चुकी है और इसको डाल लेते हैं पहले जी। देख लें जी माशाल्लाह, अभी थोड़ा आपको आवाम कम होगी तो ज़ियारत भी करवाएंगे। लोगों ने यहाँ पर अपने नाम बहुत लिखे थे जगह जगह पर, ये अभी इन लोगों ने ख़त्म कर दिए हैं। आपको ये पेंट दिखाई दे रखा होगा हल्का हल्का, अभी भी लगा हुआ है, ये सब ख़त्म कर दिए इन लोगों ने। अभी फिर से ये यहाँ पर ज़ायरीन आने लग गए। हाला मुदीर <laughs> हाई वाह इजी ही ना शोया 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 बस इजी मा मुश्किल। तो अभी भी यहाँ पर कुछ नाम वगैरह लिख दिए हैं, लेकिन ये एक अच्छी चीज़ नहीं है, मैं खुद ही इसे नहीं मारता हूँ। यहाँ पर Ghar-E-Hira लिखा हुआ है, बस यही काफ़ी है। अपना नाम वगैरह अभी मैं देख रहा था, ऊपर कुछ नाम लिखे हुए हैं, जीनत, सद्दाम, नदीम, पता नहीं क्या कुछ औरतों के नाम है, कुछ मर्दों के नाम है। बहरहाल आगे मैं आपको दिखाता हूँ अंदर से। ये भाई कुछ नवाफल पढ़ रहे हैं, मैं अपनी बारी का इंतज़ार कर रहा हूँ।
इधर से
तो ये Ghar-E-Hira है जी, आपको बहरहाल मैं अंदर बैठकर भी ज़ियारत करवाता हूँ। पहले यहाँ पर लिखा हुआ था Ghar-E-Hira बड़े लफाज में। अभी मैंने आपको जैसे कि बताया है ना, इन लोगों ने लॉकडाउन के दौरान तमाम तर लिखी हुई चीज़ें ख़त्म कर दी हैं। ये बाद में वो देख लें सामने इधर लिखा हुआ था, ये बाद में कुछ लोग आ रहे हैं, ये देख लें, ये देख लें, ये ऐसे नाम लिखे जा रहे हैं। सिर्फ Ghar-E-Hira और कुछ कुरानी आयत यहाँ पर लिखी होनी चाहिए। बाकी डिटेल के मुतल्लिक इंशाअल्लाह मैं आपको बैठ कर बताता हूँ कहीं कि जो भी सूरत हाल है, मेरे इल्म के मुताबिक अगर कोई गलती कोताही हो तो उसके लिए माज़रत ख्वाह हूँ मैं पहले से ही। बहरहाल आपको बता देता हूँ इस गार के मुतल्लिक जो कुछ मशहूर व मरूफ़ अकवाल आप सरकार की अहादीस मुबारक भी हैं, हिस्ट्री में भी है, जो कुछ भी होगा इंशाअल्लाह आपके साथ कहीं बैठ कर शेयर करता हूँ। फ़िलहाल तो मैं अपनी बारी का इंतज़ार कर रहा हूँ जी। तो Ghar-E-Hira के अंदर से मैं आपको ज़ियारत करवा रहा हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ये पत्थर भाई आज से 1400-1500 साल पहले के या उससे भी कई सदियों के पहले के होंगे, लेकिन नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहीं पर बैठकर अल्लाह की इबादत करते थे।
जब इस दीन इस्लाम यानी कि सरेआम फैलाने से पहले आप सरकार के ऊपर जो भी वही वगैरह नाज़िल हुई, यानी कि मैं कहीं बैठकर आपको थोड़ी डिटेल बताता हूँ। यहाँ भाई पीछे वेट कर रहे हैं कि नवाफल पढ़ते हैं, तो ये Ghar-E-Hira भाई देख ले, आपको बाहर से भी थोड़ा इसकी ज़ियारत करवा देता हूँ। ये अंदर है जी, पर अंदर से मैंने आपको दिखा दिया। ये काफ़ी हज़रात मौजूद हैं यहाँ पर, नवाफल अता कर रहे हैं सवाब की नीयत से। तो ये वापसी का रास्ता देख लेंगे आप। बस अभी बाहर निकलने का टाइम आ चुका है जी। मैं इधर से निकला था, अभी इधर से जाएंगे, देखेंगे इधर से क्या सिचुएशन है। तो ये रखा जी मैं इधर से अंदर, बिल्कुल बिल्कुल छोटा सा। ए भाई भरे हो जा सबर।
कैसा कैसा है इधर से
इधर से देख लें जी आप, नीचे बिल्कुल एहतियात कीजिएगा, ऊपर हैं इधर बिल्लियाँ लेटी हुई हैं, देख लें आप, आराम फरमा रही हैं। और हम इधर से नीचे भागने की कोशिश कर रहे हैं। ओ थोड़ा भाई, ओ थोड़ा भला हो जाए थोड़ा। उस तरफ से जाएं या इस तरफ से जाएं, रास्ता आपको मैंने दिखा दिया। आदमी देख लें कैसे निकल रहे हैं, जा रहे हैं। ये इधर से भाई निकलो, जूता पकड़ाना, इधर से ही निकलना पड़ेगा भाई। और सामने ये व्यू इस तरफ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये Ghar-E-Hira में जाने वाला रास्ता सुरंग है, इसमें मैं इस वक्त हूँ। देख लें आप कितना का रास्ता है, इस तरफ का नहीं है भाई, ये इस तरफ पीछे देख लें जो जाने वाला है, इधर से निकलती है वहाँ। मैं भी अंदर से यार वीडियो आपने देख ली है, बताऊँगा आपको ये कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे प्यारे आका सय्यिदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सरकार यहीं पर इबादत करते थे अपनी रातों को। उस टाइम भाई आपको ना तो दीन इस्लाम आपने यानी कि दावत दी थी किसी को, और ना ही कलमा हक कहा था किसी के सामने। आप अल्लाह ताला की इबादत करते थे इस गार में यहाँ पर आकर बैठकर। बात यह है कि इस गार में आकर आप क्यों बैठकर यहाँ पर इबादत करते थे। Makkah यहाँ से गालबन कोई मेरे हिसाब से 7-8 किलोमीटर तो होगा, या शायद इससे भी ज़ायद हो सकता है, यानी कि Makkah खाने का वहाँ पर क्यों नहीं इबादत करते थे उस टाइम? भाई उस टाइम ये था कि अल्लाह ताला की तरफ से वही नहीं आई थी। इस गार में इबादत करते हुए अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के थ्रू आप सरकार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर पहली बार वही भेजी थी। वही मीनिंग यानी कि कुरान पाक की पहली आयत, आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इकरा। तो कुरान पाक की पहली आयत यहाँ पर वही नाज़िल हुई थी और आपके ऊपर एक अजीब किस्म की कैफियत सवार हो गई थी। आप सरकार घर तशरीफ़ ले गए। घर पर जाकर अम्मा खतीजा, बीबी खतीजा, मुसलमानों की माँ, मैं जन्नत मुअल्ला से उसकी भी उन यानी कि उनकी कब्र की भी आपको ज़ियारत तकरीबन करवा चुका हूँ एक वीडियो में। तो वो भाई उन्होंने फिर आपकी कैफियत देखी और आपसे आपका अहवाल पूछा। आपने यही कहा कि मेरे ऊपर एक कपड़ा डाल दो। तो बहरहाल जो भी है जी, दीन इस्लाम की शुरुआत इसी गार से हुई, यानी कि Ghar-E-Hira से। उसके बाद ही आप सरकार ने लोगों को दावत देना शुरू की। सबसे पहले बीबी खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, मुसलमानों की माँ, दुनिया की बीबी फातिमा के बाद मेरे हिसाब से, बाकी सब का एहतराम है जी, हज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी आपकी जितनी भी बीवियाँ हैं, सब की सब मुसलमानों को माएँ लगती हैं, लेकिन बीबी फातिमा के बाद मेरे नज़दीक किसी का दुनिया में सबसे ऊंचा मुकाम है तो वो बीबी खतीजा का है। तो आपने सबसे पहले दीन इस्लाम कबूल किया। उसके बाद मौला अली, हम सब के मौला, और जिस जिसका मैं मौला उसका अली मौला, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाना है जी। तो मौला अली ने उसके बाद दीन इस्लाम कबूल किया मर्दों में। तो बाद में और भी फिर जो भी असहाब थे वो दीन इस्लाम में दाखिल होते रहे। वो एक लंबी कहानी है जी। Ghar-E-Hira से मुतल्लिक जो भी डिटेल थी छोटी सी एक मैंने आपके साथ शेयर की है। बाकी आप भाइयों को इसके मुतल्लिक कुछ और इल्म हो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इसके अलावा अगर मुझसे कोई मिस्टेक हुई है तो उसके लिए माज़रत ख्वाह हूँ। वापसी का सफ़र शुरू हो चुका है जी Ghar-E-Hira से। तो एक चीज़ है कि ये सीढ़ियाँ मैं क्यों चढ़ रहा हूँ वापसी पर, हालांकि जाते टाइम सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, लेकिन ये पहाड़ की ऊंचाई से जब गार की तरफ जाते हैं तो उस टाइम ये सीढ़ियाँ आती हैं भाई, तो वो चढ़ रहा। तो अभी ऊपर ऊपर से फिर नीचे ही जाएंगे हम।